नमस्कार दोस्तों, मैं श्रतागरवाल, एनर्जी हिलर, मेडिटेशन इस्ट्रक्टर, आज हम सम्मिलकर सेल्फ हिलिंग मेडिटेशन करने जा रहे हैं, सेल्फ हिलिंग यानि स्वाव उपचार, हाँ दोस्तों, हमारे शरीर में और हमारे मन में इतनी ताकत होती है, कि वो हर बिमारी का इलाज खुद ही कर सकता है, वैसे हम बिमार पढ़ते क्यों हैं, ये बिमारी या ये डिजीज आते कहां से हैं, अगर आप डिजीज शब्द को ब्रेक करेंगे, तो पाएंगे डिस, इस, यानि आप अपने इस में नहीं हैं, आप परिशान, चिंता या इस्ट्र परित हो गया हो, तो हम तुरंथी स्ट्रेस में आ जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं या बिमार पढ़ जाते हैं, पर मेरा मानना ये है कि अगर हम अपने मन विचार से बिमार पढ़ सकते हैं, तो क्या उसी मन और विचार से अपने आपको स्वस्थ नहीं बना सकते हेल्दी नहीं बना सकते क्या हम अपने आपको हील नहीं कर सकते हाँ बिलकुल कर सकते हैं हमारा बॉड़ी खुद ही एक दवाई घर है आप देखे ही होंगे कि किती बार कभी आपको चोट लगी हो या आपको कहीं कट हुआ हो कोई घाव हुआ हो और आप कोई बाहरी उपचार नहीं भी किये तब भी आपका शरीर खुद ही हील हो गया तो दोस्तो ब्रह्मान में और हमारे शरीर में चारों तरफ इत्ती सारी डिवाईन एनर्जीज और हीलिंग एनर्जीज पावर होते हैं जो कि हमें खुद ही हील रख करते हैं स्वस्तर उर्जावान बना कर रखते हैं फ्रेंट्स हमारे ये फिजिकल बॉडी के साथ-साथ हमारे और भी एनर्जी बॉडी होते हैं जिसे हम देख नहीं सकते और उसी एनर्जी बॉडी में छोटे छोटी चक्राज होते हैं और वो अलग-अलग रंग के होते हैं अलग-अलग उनका काम होता है चक्रा के बारे में हम कभी किसी और वीडियो में बात करेंगे लेकिन आज हम उन्ही में से एक चक्रा हाट चक्रा जो दिल के पास होता है जिसका रंग है हरा और उसी की इतना पावर है कि वो बिमार से बिमार इंशान या फिर कोई बहुत परिशान भी होता है तो लव एनरजी उसे बिलकुल हील कर सकती है। और आपकी दुख परिशानिया या चिंता तुरंट से गायब हो गई। कील हो गए। इतनी ताकत होती है प्रेम की उर्जा में। तो आज हम अपने हार्ट चक्रा के ग्रीन लव हिलिंग एनरजी का इस्तेमाल कर सेल्फ हिलिंग मेडिटेशन करेंगे। और एंजल्स को भी इनवोग करेंगे कि वो आकर हमें अपने हम सब के इस ध्यान में अपने हिलिंग पावर देकर हम सब को स्वस्त बनाए। तो देर क इस बात की तैयार हो जाएं आज के सेल्फ हिलिंग मेडिटेशन के लिए। आराम दायक अवस्ता में बैठ जाएं। आप चाहें तो अपने हाथ पर क्रॉस या अनक्रॉस भी रख सकते हैं। आप चाहें तो इस मेडिटेशन को बैठ कर या लेट कर भी कर सकते हैं। अगर आप लेटे हूँ तो अपने माइंड को ओडर दे दे के सिर्फ आपका ये शरीर सो रहा होगा। लेकिन आप जागती रहेंगे। अब हम स्वा उपचार ध्यान विधी आरंब करते हैं। ए मेरे लॉजिकल माइंड मैं तुम्हें आज्या देती हूँ कि कुछ देर के लिए शान्त हो जाँ। जब मैं ये मेडिटेशन कर रही हूँ, तो किसी भी तरह की शंका ये डाउट को आने की ज़रूरत नहीं है। मेरे मन शान्त हो जाँ। शान्त हो जाँ। आपका मन पूरी तरह से शान्त हो जुका है। स्थेर हो चुका है। अब हम हीलिंग एंजिल्स को। और उनकी एनरजी को प्रेम पूर्वक आमंत्रित करते हैं। कि वो आकर आज के ध्यान में अपनी हीलिंग एनरजी से भर दे हमें। और हमारा उचार करें। आप देख रहे हैं कि आपके चारों तरफ एक गोल्डन लाइट का प्रोटेक्टिव बॉल बन रहा है। ये सुनेहरा प्रकाश आपके चारों तरफ एक घीरा बना रहा है। जो आपको आपके ध्यान में किसी भी तरह के बाधा को आने से रोखेगा। बाहर में कि कोई भी तरह की आवाज या कोई भी चीज आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी। टारों नहीं करेगी। सावल रॉकं प्रकाश से रहा है। आज मुझे आप अपने ग्रीन हीलिंग एनर्जी से भर दीजे मुझे पुन विश्वास है कि ग्रीन हीलिंग लाइट हरे रंग के दिवे ओर जा मेरे शरीर के अंदर प्रवेश करेगी और मेरे शरीर के भीतर मन के भीतर जो भी तकलीफ चिन्ता परिशान्या है उसे वो हील करेगी मुझे पूरी तरह से स्वस्थ बनाएगी मुझे पूरी तक वाल मेरे करेगी अब अब कुछ गहरी लंबी स्वांस ले और गहरी लंबी स्वांस बाहर छोड़े फिर से एक बार गहरी लंबी स्वांस अंदर और गहरी लंबी स्वांस बाहर शरीर के हारे कांग को रिलेक्स होता हो आनुभाव करे शरीर में कहीं भी कोई अकडन हो, तनाव हो तो उसे ढिला छोड़ दें और रिलेक्स हो जाएं हर आती हुई स्वास के साथ आप फ्रेश एनरजी से भरते जा रहे हैं और जाती हुई स्वास आपके निगेटिव एनरजी यूजड अप ओल्ड एनरजी को बाहर कर रही है इनरजी यूजड़ देलाज देल इनरजी यूजड़ हैं झाल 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 सर के उपर लेकर आएं एंजिन्स के डिवाइन ग्रीन हीलिंग एनरजी जड़ने की तरह गिरते हुए आपके पूरे मस्तिस्क पर आ रही है देखें अपने मन की आँखों से ये हरे रंग के दिवे ऊर्जा आपके पूरे दिमाग में ब्रेन में भर रही है आपका पूरा दिमाग घील हो रहा है स्वस्थ हो रहा है आपका दिमाग सही से अपना काम करता है सिर्फ पॉजिटिव ही सोचता है हरे रंग के उर्जा को अनुभव करें पूरे मस्तिस्ख में फैल चुकी है अब आपके दिमाग में कोई भी किसी भी तरह की नकारात्मक सोच के लिए कोई जगर नहीं आपकी यादास शक्ती बहुत अच्छी है अब या हरी रोष्णी आपके चहरे पर भर रही है आपकी आँख, नाँख, कान, मुह में हीलिंग अनरजी जा रही है और उसे स्वस्थ बना रही है आपका पूरा चहरा दिवे रोष्णी से रोष्ण हो रहा है अब या ग्रीन हिलिंग लाइट और नीचे उतर रही है आपकी गर्दन पर, गले पर, दोनों कंधों पर और अब दोनों हाथों में फैल रही है हाथों की उंग्रिया तक पहुच चुकी है अब यहरे रंगी रोष्णी आपके पूरी छाती पर फैल रही है और अब आपके दिल में भर रही है आपके पूरे हाथ को दिल को हील कर रही है आपके दिल में अगर कोई भी ब्लॉकेजिस थे तो वो हट रहे हैं दिल में किसी के लिए भी कोई करवाहट नहीं कोई भी दुख्या तकलीफ थी तो वो सब काले दुए की तरह बाहर निकल रही है आपके दिल में सब के लिए नी स्वार्थ प्रेम करुना दया भाव है आपका दिल, प्यार, खुशी और शान्ती से भरा हुआ है सही से धड़कता है स्वस्थ है, तंदरुष्थ है स्वस्थ है अब यह ग्रीन हीलिंग लाइट और लीचे उतर रही है और आपके लंग्स में फेफ़डों में भर रही है आपका लंग्स क्लीन हो रहा है हील हो रहा है आप अच्छे से स्वासे ले पाते हैं आपका लंग्स स्वस्थ है, हेल्दी है हरे रंग्स की रोशनी दिव्य उजा पूरे लंग्स में फैल चुकी है और उसे स्वस्थ बना रही है अब देखे ग्रीन हीलिंग लाइट को और नीचे उतरती हुए जो आपके पूरे पेट में भर रही है पूरे स्टमकेरिया में इंटस्टाइन में पैंक्रियास में लीवर किटनीज में बॉडी की हरी कॉर्गंस में ग्रीन हीलिंग लाइट भर रही है उसे हील कर रही है अगर आपको जगह नहीं मालूम तो सिर्फ इंटेंशन ही काफी है आपका पूरा पेट स्वस्त है डाइजिस्टिफ सिस्टम बिल्कुल सही है आपका पेट सही से खाना बचा पाता है वो स्वस्त है ग्रीन हीलिंग लाइट आपके दोनों किट्नीज में भर रही है आपके किट्नीज में अगर कोई भी ब्लॉकेजिस है तो उसे वो हटा रही है स्वस्त बना रही है आपके दोनों किट्नीज सही से अपना काम करते हैं और वे पूरी तरह स्वस्त है अब अपनी चेत्ना अपने लीवर की तरफ लाएं जो आपके पेट के दाहिनी तरफ है ग्रीन हीलिंग लाइट वहाँ जाकर उसे भी हील कर रही है आपके लीवर और किट्नी सही से अपना फंक्शन कर रहे हैं वे तंदरुस्त हैं, स्वस्त हैं अब हीलिंग अनर्जी को पूरी पीट पर फैलते हुए देखें आपके पूरी पीट और स्पाइन हील्ड है झाल फाइन हील्ड पीट को ओाइन हील्ड है झाल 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 है आपके शचल है आपते हैं आपके ड्जेखें अब ग्रीन हीलिंग लाइट को अपनी कमर पर फैलते हुए देखें अब यह रोश्णी आपकी जांगु में आपके जनिटल एरिया में आपके पूरे थाइस में फैल रही है अब यह रोश्णी और नीचे उतर रही है और आपके खुटनों पर भर रही है आपके खुटनों में एक अलग सी शक्ति भर रही है डिवाइन हीलिंग पावर जो उसे स्वस्थ बना रही है अब हीलिंग एनर्जी और नीचे उतर रही है आपके काफ मसल्स में और पैरों के तलवे तक पहुँच चुकी है आपका पूरा पैर भी स्वस्थ है तंदरुस्थ है देखें सर से लेकर पाउं तक आप ग्रीन हीलिंग एनर्जी दिव्य हरे रंग की रोशनी से भर चुके है आपका पूरा शरीर प्रकास्त में हो चुका है यह रोशनी शरीर के हर एक आम हर एक सेल में हर एक टिशू में हर एक टिशू में है हर एक और गन चारों तरव भड़ चुकी है और उसे पूरी तरहील कर चुकी है निरोगी बना चुकी है आपका पूरा शरीर स्वस्त हो चुका है आपका पुकी है कर लाएंपका पुकी है यह सब्सक्राइए पुकी है झाल झाल इस एनर्जी के वाइब्रेशन को महसूस करें जो आपके शरीर में चार उतर भूम रहा है आपका आभा मंडल, आपका औरा भी तिव्वे रोश्नी से शक्ति शाली हो गया है श्रॉंग बन चुका है ये हीलिंग एनर्जी आपके सिर्फ शरीर को ही नहीं आपके मन और आपकी आत्मा को भी शुद्धी प्रदान कर रही है आपको बाधा दे रही थी उसे ये हीलिंग एनर्जी निकाल कर बाहर कर चुकी है प्रकृति के पंच तत्वों से बना हुआ ये शरीर प्रकृति की अन्मोल देन है अब हम अपने और अपने शरीर के लिए कुछ पॉजिटिव अफर्मिशन कहेंगे मेरे साथ अपने मन में दोहराएं मेरा शरीर स्वस्थ और निरोगी काया है सभी रोग मुझसे बहुत दूर जा रहे हैं मौसम के हानिकारक परिवर्तन मुझे प्रभावित नहीं करते मैं एक स्वस्थ, खुशहाल और आनंदिक व्यक्ति हूँ मुझे किसी भी चीज का कोई डर या भै नहीं है मेरे रिष्टे सभी से बहुत प्यारे हैं एश्वर की दिवे उर्जा मेरे चारो तरफ एक सुरक्षा कवच बना रही है मैं सेफ हूँ और अपने गुड हेल्थ और फिटनस में हूँ इसे के साथ आज के हम ध्यान को समाप्द करते हैं स्थे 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 हेल्थ और अगी थांक्यों